The next process we have is setting the information architecture. तो information architecture is very important और इसको हम पिछले लेसन्स के अंदर भी काफ़ी दफ़ा डिस्कस कर चुके हैं। तो Information Architecture क्या है, इसका ओवरव्यू तो आपको अंदाज़ा होगा that what the information architecture is about, लेकिन इसको मज़ीद थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। So information architecture is the structural design of a website और अ सिस्टम। ठीक है, ये एक स्ट्रक्चरल डिज़ाइन है और this is a science of labelling and organizing the content. ठीक है, मज़ीद इसको डिस्कस करते हैं, आपको बेहतर समझ आएगी। इसका जो मकसद है, एक अच्छा अगर आप Information Architecture design करते हैं, ठीक है, गुड Information Architecture, इसका इफ़ेक्ट ये होगा that your product, your website would be easy to use. ठीक है, और जो फाइंडेबिलिटी है, फाइंडेबिलिटी वो बेहतर हो जाएगी। ठीक है, आप कोई भी वेबसाइट, कोई भी यूज़र आपकी वेबसाइट पे आता है और वो कोई स्पेसिफिक कंटेंट जानना चाह रहा है, वो कोई स्पेसिफिक प्रोडक्ट के बारे में जानना चाह रहा है, तो उसकी जो फाइंडेबिलिटी है वो उसके लिए आसान होगी, क्योंकि जो आपका आर्किटेक्चर है that is a good architecture. ठीक है, और उसको आपकी वेबसाइट को यूज़ करना बहुत ज़्यादा आसान होगा। और अगर बैड आर्किटेक्चर होगा वो तो आपकी वेबसाइट को यूज़ करना भी मुश्किल है, और जिस स्पेसिफिक मकसद के लिए यूज़र आपकी वेब-, वेबसाइट पर लैंड कर रहा है, आपकी एप्लीकेशन को यूज़ कर रहा है, तो उसके लिए फाइंडेबिलिटी बहुत ज़्यादा मुश्किल है। तो जब भी हम आर्किटेक्चर डिज़ाइन करने जाएंगे तो ये दो मेन मकसद हमारे जहन में होने चाहिए कि हमने इसको ईजी टू यूज़ भी बनाना है और ओवरऑल कंटेंट की फाइंडेबिलिटी भी आसान रखनी है। तो अगर मैं आपको थोड़ा सा विजुअलाइज़ करूं कि एक Information Architecture किस तरह से होता है, तो ये हमारे पास एक बेसिक जो मेन कंटेंट है और पॉसिबिलिटी है कि यहाँ पे इसके अंदर हमें मज़ीद कंटेंट मिले। सपोज़ हम ए वन पे जाते हैं तो हमें टू एंड थ्री मिल रहा है, थ्री पे जाते हैं तो हमें मज़ीद यहाँ से, अ, कंटेंट हम एक्सेस कर सकते हैं, और इसके अलावा हम फाइव पे जाते हैं तो हमें मज़ीद कंटेंट एक्सेस करने को मिलता है, सेवन पे जाते हैं तो मज़ीद कंटेंट एक्सेस करने को मिलता है। ठीक है, तो एट और नाइन पे क्या कंटेंट पड़ा हुआ है, वो कितना इंपॉर्टेंट है यूज़र के लिए, फाइव पे क्या कंटेंट पड़ा हुआ है उसकी क्या इंपॉर्टेंस है, और अगर हमने इसके आर्किटेक्चर को बेहतर करना है तो हम एट को अगर इसको इसकी इसकी जो पोजीशन है उसको चेंज करना चाहें तो हम इसको चेंज करके किस पोजीशन पे लेके जा सकते हैं। ठीक है, तो ये अगर आप आर्किटेक्चर इंप्रूव करने जा रहे हैं, you should know कि मैंने किस तरह से उसका आर्किटेक्चर बेहतर करना है। तो ये एक थोड़ी सी विजुअलाइजेशन है Information Architecture की। इसके बाद हमारे पास फाइव इंपॉर्टेंट एक्टिविटीज़ हैं जब भी हम Information Architecture design करने जाते हैं। And the first one is inventory all content. ठीक है, इन्वेंट्री ऑल कंटेंट में क्या करेंगे, मैं आपको एक पिक्चर दिखा देता हूँ कि आप जिस भी वेबसाइट पे काम करने जा रहे हैं, किसी भी सिस्टम को डिज़ाइन करने जा रहे हैं, तो आपने सबसे पहले ये देखना है कि ओवरऑल वो सिस्टम क्या चीज़ ऑफ़र करता है। जैसा कि यहाँ पे एक एग्जांपल है, हम ऐसी कंपनी के लिए Information Architecture design करने जा रहे हैं जो कि बेकरी और कॉफ़ी प्रोडक्ट सेल करती है। तो यहाँ पे हम देखते हैं, अब हम सारी इन्फॉर्मेशन गैदर कर रहे हैं that they sell coffees, bakery items, they sell teas. फिर उसके बाद एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन और भी हो सकती है, अबाउट अस का सेक्शन हो सकता है, स्टोर लोकेशन है इसके अंदर, मर्चेंडाइज भी इनके हैं, ठीक है। ये वो सारी इन्फॉर्मेशन है जो कि हमने अपने सिस्टम के अंदर प्रेजेंट करनी है, ठीक है जी। हमारे पास सपोर्ट भी है, गिफ्ट कार्ड्स भी हैं। तो पहले हमने अपना सारा कंटेंट इकट्ठा करना है, उसके बाद हम देखेंगे कि हमने उसको किस तरह से रीडिज़ाइन करना है। अब जब भी आप इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने जाएंगे, जैसे कि इन्वेंट्री ऑल कंटेंट है, तो इसमें दो तरह के सिस्टम्स आपको मिलेंगे। एक आपका होगा जी एग्जिस्टिंग सिस्टम, ठीक है। इसके Information Architecture को understand करना काफ़ी मुश्किल टास्क है, क्योंकि वो उसका जो कंटेंट है वो ग्रो कर रहा है फ्रॉम ईयर्स। हो सकता है आप ऐसी कंपनी के साथ काम कर रहे हैं जिसका कंटेंट पिछले 20 साल से ग्रो कर रहा है और वो उसी वेबसाइट के अंदर उसको किसी तरह से ऐड करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं। तो इसको ड्रिल डाउन करना, इसके सारे कंटेंट को एक जगह पे लिखना, that's a very time consuming, very difficult task, ठीक है। लेकिन हमारे पास एक सेकंड हो सकता है and that is the new system, ठीक है। एक नई कंपनी है, उसकी कोई वेबसाइट नहीं है, उन्होंने शुरू से अभी कंटेंट ऐड करना शुरू करना है। सो यहाँ पे एक इन्फॉर्मेशन अच्छा आर्किटेक्चर डिज़ाइन करना बहुत ज़्यादा आसान काम है। सो ये दो तरह से आपको सिनेरियोज मिल सकते हैं जब आप Information Architecture design करने जाएंगे। इसके बाद अगर आप एग्जिस्टिंग सिस्टम को रीडिज़ाइन करने जा रहे हैं तो इसमें पहले आप इसका ऑडिट करेंगे, ठीक है। पॉसिबिलिटी है कि आप जिस एप्लीकेशन को ऑडिट कर रहे हैं उसके अंदर कुछ ऐसे पॉपअप्स नज़र आ रहे हैं जो कि पॉपअप्स इस स्पेसिफिक लोकेशन पे नहीं आने चाहिए, ठीक है। आप ये फिगर आउट कर रहे हैं। वेबसाइट के अंदर बहुत सारी ऑप्शंस ऐसी हैं जो कि डुप्लीकेट हो रही हैं, ठीक है। बहुत सारा कंटेंट है जो आपको एक हायरार्की में नज़र आ रहा है और अगर आप किसी और पेज के थ्रू भी जाते हैं तो वही सेम कंटेंट आपको मल्टीपल जगह से आप उसको एक्सेस करें या वो रिपीट हो रहा है, तो आपने डुप्लीकेट कंटेंट को किसी तरह से रिमूव करना है। और इसी ऑडिट के अंदर you have to decide कि क्या इस सिस्टम में रहेगा और क्या आपने इस सिस्टम में से निकालना है to make the architecture better और यूज़र एक्सपीरियंस को बेहतर बनाने के लिए। तो ये हमारे पास एक सेकंड एक्टिविटी है कि आप इस सिस्टम का एक ऑडिट कंडक्ट करेंगे और डिसाइड करेंगे that what goes, क्या जाएगा एंड what stays in. इसके बाद हमारे पास थर्ड एक्टिविटी है कि हमने एक न्यू आर्किटेक्चर डिज़ाइन करना है।
तो इसमें हम लोग जो इम्पोर्टेंट है वो कार्ड सॉर्टिंग टेक्निक को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। ये हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि कार्ड सॉर्टिंग क्या है। इसमें आप अपने टॉपिक्स को किसी कार्ड के ऊपर लिख सकते हैं, आप डिफरेंट इमेजेस को लिख सकते हैं, और ये कार्ड सॉर्टिंग टेक्निक्स आप अपने कलीग्स के साथ भी परफॉर्म कर सकते हैं, आप ख़ुद से भी कर सकते हैं, आप यूज़र्स के साथ मिल के भी कर सकते हैं। तो आपको पता चलेगा कि व्हाट टॉपिक या व्हाट फीचर यूज़र्स के, हाँ उसकी क्या प्रायोरिटी है, उसकी क्या इंपॉर्टेंस है, तो उसके हिसाब से आपके लिए आसानी हो जाएगी उसका न्यू आर्किटेक्चर डिज़ाइन करना। अच्छा, न्यू आर्किटेक्चर डिज़ाइन करने के बाद इसके बाद हमारे पास चौथी एक्टिविटी है और इस एक्टिविटी से आप ऑलरेडी फेमिलियर हैं। तो हम अपने आर्किटेक्चर को टेस्ट करेंगे और टेस्ट किस तरह से किया जा सकता है, आप उसके वायरफ्रेम्स डिज़ाइन करेंगे, ठीक है। इस चीज़ को हम देख चुके हैं कि वायरफ्रेम्स बेसिकली क्या चीज़ है। आप लो फिडेलिटी वायरफ्रेम्स भी बना सकते हैं, आप हाई फिडेलिटी भी बना सकते हैं, और उसके बाद आप उसकी प्रोटोटाइप्स जनरेट करेंगे। और प्रोटोटाइप्स किसी भी वेबसाइट या एप्लीकेशन की एक फंक्शनल प्रेजेंटेशन है, तो यूज़र उसके साथ इंटरेक्ट कर सकता है और ज़्यादा बेहतर फीडबैक दे सकता है। और टेस्ट आर्किटेक्चर के अंदर भी आपकी यूजेबिलिटी टेस्टिंग भी आ जाती है, ठीक है। यूजेबिलिटी टेस्टिंग और अल्फ़ा बीटा टेस्टिंग में क्या डिफरेंस है ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। यूजेबिलिटी के अंदर आप उसको एक कोई भी टास्क असाइन करेंगे और वो टास्क आपको परफॉर्म करके देगा, आप उसको ऑब्जर्व करेंगे। और अल्फ़ा बीटा के अंदर आपके पास दो सिस्टम्स होंगे और दो सिस्टम के ऊपर एक ही तरह का टास्क परफॉर्म किया जाएगा और उसका जो फीडबैक है वो आपके साथ शेयर किया जाएगा। तो आप वायरफ्रेम्स बनाएंगे, प्रोटोटाइप्स बनाएंगे, उसके बाद उसकी टेस्टिंग करेंगे और अपने आर्किटेक्चर को इम्प्रूव करेंगे। और पांचवी एक्टिविटी हमारी इसी से रिलेटेड है कि जब आपने दोनों टेस्टिंग परफॉर्म कर ली तो उसके बाद हम अपने सिस्टम को आइट्रेट करेंगे, ठीक है। तो आइट्रेट कैसे करेंगे जी? आ, आपने जो भी इंफॉर्मेशन गेट की आफ्टर परफॉर्मिंग डिफरेंट टेस्टिंग्स, तो आप दोबारा से वायरफ्रेम्स की तरफ भी जा सकते हैं, विजुअल डिज़ाइंस की तरफ। तो फॉर एग्जांपल आपके पास न्यू इंफॉर्मेशन आती है तो आप दोबारा से वायरफ्रेम्स डिज़ाइन करेंगे, ठीक है। उसके बाद आप इसकी प्रोटोटाइप्स डिज़ाइन करेंगे। प्रोटोटाइप्स के बाद आप इसको दोबारा से रीटेस्ट कर सकते हैं, ठीक है, usability testing and the alpha beta testing. और जब आपको पता चल जाए कि आपका सिस्टम वर्क कर रहा है, उसके बाद आप इसकी विजुअल डिज़ाइंस की तरफ जा सकते हैं, ठीक है जी। तो ये आपका एक ऐसा प्रोसेस है जो कि आइट्रेट करता रहेगा जब तक आप अपने सॉल्यूशन की तरफ नहीं चले जाते। इसके बाद हम एक यहाँ पे एग्जांपल देख लेते हैं कि हमारे पास एक ऐसा टास्क है कि there is a wide coffee company और they really want to increase their tea sales. तो इनका जो करंट आर्किटेक्चर है वो कुछ इस तरह से है और यहाँ पे यूज़र कैन नॉट फाइंड कि how they can order a specific tea. तो कुछ टेस्टिंग के बाद, कुछ इंटरेक्शन के बाद, यूज़र्स के साथ ऑडिट करने के बाद दे फाउंड कि अगर हम अदर बेवरेजेस के अंदर टी को सबसे टॉप पे प्लेस करें और उसके बाद बाकी बेवरेजेस को प्लेस किया जाए तो ये कुछ परफॉर्मेंसेज इंक्रीज़ कर सकता है टी की जो सेल्स हैं। और इसके बाद सेकंड ऑप्शन ये भी हो सकती है। और ये अगर दो ऑप्शंस हैं तो इसको यूज़र्स के साथ टेस्ट किया जा सकता है और देखा जा सकता है कि किसका फीडबैक ज़्यादा बेहतर है और उसको हम फाइनल वेबसाइट में इंक्लूड कर सकते हैं। So this was this was all about the information architecture. इसके बाद हम मज़ीद यूएक्स प्रोसेस को एक्सप्लोर करते हैं। So see you in the next lesson. Thank you so much.